नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपक जैन है और मैं हूँ founder Infinity Gains LLP. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे health insurance के अंदर एक टर्मिनोलॉजी यूज होती है और इसको बोला जाता है को-पेमेंट। तो आइए समझते हैं को-पेमेंट के बारे में। A lot of people are not aware about the term co-payment and end up paying certain amount from their pocket despite of having larger sum insured in their health insurance policy. So friends, कई बार क्या होता है कि हम जब भी health insurance policy bye करते हैं, बेशक से वो बड़े सम इंश्योर्ड की पॉलिसी ही क्यों ना हो, उसके अंदर एक क्लॉज होता है और इस क्लॉज को बोलते हैं को-पेमेंट। सिंपल शब्दों में अगर बताने की कोशिश करूँ तो अगर आपने एक 10 लाख रुपए की पॉलिसी परचेज किया, आपकी पॉलिसी के अंदर अगर क्लॉज है 10% की को-पेमेंट का, क्लेम आया 1 लाख रुपए का, तो 10% यानी कि 10,000 रुपए आपको खुद से बेयर करना होगा। आइए आगे समझते हैं what is co-payment. Co-payment commonly referred as copay. So co-payment को कोपे भी कहा जाता है। In health insurance is a clause wherein the insured agrees to bear a specific portion of the incurred medical expenses. So ये एक ऐसा क्लॉज है जहाँ पर कि जो भी insurance पॉलिसी बाय कर रहे हैं, यानी जो क्लाइंट है, वो एक स्पेसिफिक अमाउंट खुद से बियर करने के लिए राजी होते हैं। It is usually a fixed percentage pre-decided while issuance of health insurance policy. So जब भी आप एक पॉलिसी बाय करते हैं, यानी कि क्योंकि health insurance पॉलिसी एक लीगल कॉन्ट्रैक्ट है, जब भी आप इस कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करते हैं तो ये जो को-पेमेंट है ये प्री डिसाइडेड होती है, ये एक फिक्स परसेंटेज में हो सकती है, ये 10%, 20%, 30%, ये किसी भी परसेंटेज में हो सकती है जो कि पॉलिसी लेते हुए ही आपको पता होना चाहिए। Co-payment in retail health policies is completely upon the discretion of the policy holder. So co-payment कितनी होनी चाहिए ये पूरी तरीके से डिपेंड करता है पॉलिसी होल्डर के ऊपर, और क्योंकि अगर आप अपने प्रीमियम को कम कराना चाहते हैं तो आप को-पेमेंट को बढ़वा सकते हैं, और अगर आप अपने प्रीमियम को विदाउट को-पेमेंट अगर लेते हैं तो आपका प्रीमियम यहाँ पर बढ़ जाता है।
He she can opt to whether take co-payment clause in their respective policies or not. तो ये पूरी तरीके से क्लाइंट के ऊपर है, अ, कि वो अपनी health insurance पॉलिसी के, अ, अंदर, अ, को पेमेंट का ऑप्शन चूज करें या ना करें। Usually in order to reduce the premium amounts, intermediaries suggest policy holders to opt for co-payment. तो यूजुअली जैसा हमने ऑलरेडी डिस्कशन किया, प्रीमियम को कम करने के लिए जो, अ, आपके ब्रोकर्स हैं वो आपको ये सजेस्ट करते हैं कि आप को पेमेंट का ऑप्शन ले सकते हैं। And the one who is buying the same without understanding the post claim repercussions opt for the same. But problem कहां पर आती है कि जब प्रीमियम कम को, अ, प्रीमियम कम लेने के चक्कर में हम लोग, अ, को पेमेंट वाला ऑप्शन, अ, ले लेते हैं, बट क्लेम के समय पर, अ, जब क्लेम आता है तो प्रीमियम, अ, के कंपैरिजन में हम लोगों को, अ, उससे ज्यादा जो अमाउंट है वो हॉस्पिटल को पे करना पड़ जाता है। If we consider it as an option, it is always better to not to opt for co-payment considering the increasing medical expenses for any ailment, because the amount we would incur in partial claim payment will be way more than the saved premium amount. So friends, अगर आप प्रीमियम कम करते हैं और आप को पेमेंट ऑप्शन लेते हैं तो बहुत सिंपल आपको इस बात के लिए तैयार रहना पड़ेगा कि क्लेम के समय पर आपको पूरा अमाउंट, अ, insurance कंपनी से नहीं मिलेगा। तो अगर आपके पास ये ऑप्शन है कि आप विदाउट को पेमेंट पॉलिसी लें तो जरूर लें। यूजुअली, अ, बड़ी एज पर अगर हम बात करें, अ, insurance कंपनी 60 के बाद जो पॉलिसीज ऑफर करती हैं उसमें को पेमेंट का ऑप्शन आपको ज्यादातर मिलता है। अ, सिक्सटी, सिक्सटी फाइव के बाद अगर आप पॉलिसी बाय करते हैं तो उसमें, अ, को पेमेंट का ऑप्शन, अ, रहता है। बट, अ, हमारा आपको हमेशा ये सजेशन होता है कि अगर आप पॉलिसी को विदाउट को पेमेंट लें तो आपके लिए वो सबसे अच्छा है, क्योंकि, अ, को पेमेंट में आपको कुछ अमाउंट, अ, चाहे वो 10%, 20% या 30% है, वो हर क्लेम के समय पर आपको खुद अपनी पॉकेट से बियर करना होगा। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने डिस्कशन किया को पेमेंट के बारे में, और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा। इस वीडियो से रिलेटेड कोई फीडबैक, सजेशन या कमेंट है तो कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके जरूर बताइएगा।
और अगर आप चाहते हैं अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स और एजेंट्स फर्टिनिटी में इस वीडियो को शेयर करना तो प्लीज शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप लाइफ, जनरल या health insurance सेक्टर में अपना करियर बनाना चाहते हैं या अपने लिए या अपने परिवार के लिए एक लाइफ, जनरल या health insurance पॉलिसी बाय करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन पर लिखे हुए नंबर्स पर हमारी टीम से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। So friends, thank you, thank you so much for watching the video. Thank you.